नमस्कार और आप देख रहे हैं Pal Pal. आगामी 25 सितंबर को कैथल में चौधरी देवीलाल जयंती को सम्मान समारोह के रूप में मनाया जाएगा। इसी की तैयारियों को लेकर के आज inelo नेता अर्जुन चौटाला कैथल पहुंचे। कैथल में haryana टूरिज्म की कोयल कॉम्प्लेक्स में एक प्रेस वार्ता की और पत्रकारों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि गांव-गांव तक, जन-जन तक और अपने कार्यकर्ताओं और वर्करों तक जा रहे हैं इस रैली का न्योता देने के लिए, ताकि इस बार कैथल में बड़ी धूमधाम से चौधरी देवीलाल जी की जयंती का वह सम्मान समारोह के रूप में मनाया जा सके। उन्होंने कहा कि हमें उम्मीद है कि भारी जनसमूह इस कार्यक्रम को देखने के लिए पहुंचेगा। वहीं पत्रकारों के सवालों का जवाब देते हुए अर्जुन चौटाला ने कहा कि वह इस पार्टी में सिर्फ कार्यकर्ता है और पार्टी के जो भी फैसले होते हैं वो चौधरी omprkash choutala और अभय सिंह चौटाला लेते हैं। उन्होंने जो आदेश दिया है और जो उनको आदेश मिलता है वे उसका पालन करते हैं। अशोक अरोड़ा के सवाल पर उन्होंने जवाब देते हुए कहा कि वह मेरे लिए आदरणीय है और लोकसभा चुनाव में मेरे काफ़ी कुछ उनसे सीखा है। उन्होंने कहा कि मैं आशा करता हूं कि जितना सम्मान हमें उन्होंने दिया है आगे भी मिले। अशोक अरोड़ा inelo छोड़ करके क्यों गए हैं, इसका जवाब तो अशोक अरोड़ा ही दे सकते हैं। हमने उनमें मान सम्मान देने में कोई कमी नहीं रखी। जब पत्रकारों ने पूछा कि विधानसभा चुनाव में inelo के मुद्दे क्या रहेंगे, तो उस पर बोलते हुए अर्जुन चौटाला ने कहा कि हमारा सबसे बड़ा मुद्दा रहेगा कुशल प्रशासन और इसके अलावा युवाओं के लिए रोजगार, किसानों की समस्याएं, स्वास्थ्य तथा अन्य जनहित के मुद्दे विधानसभा में चुनाव के साथ लेकर के आएंगे और इन्हीं को लेकर के चुनाव लड़ेंगे। Pal Pal कैथल से नवीन मल्होत्रा की विशेष रिपोर्ट।
है वो भाजपा सरकार है। और इसका आपको सीधा सीधा एक उदाहरण देता हूँ। आज के दिन जो प्रदेश के अंदर मंदी आ रखी है, आप तो जानते ही हैं जी, मंडी के अंदर भी काफ़ी मंदी है। इसका सीधा सीधा कारण इस वजह से बनता है क्योंकि जब युवा के पास रोजगार नहीं आएगा तो वो खर्चा करने लायक नहीं बन पाता। जब वो खर्चा करने लायक नहीं बन पाता तो इकोनॉमी के अंदर मंदी आना शुरू हो जाती है। और ये जो मंदी पिछले 3-4 साल से आ रही है उसका सबसे बड़ा कारण ही ये है।
चुनाव को लेकर <clears throat> बताएं किस मुद्दों।
एक नहीं है, मुद्दे कई हैं। सबसे अहम मुद्दा जैसे कि मैंने अभी कहा रोजगार का है। उसके अलावा हर जिले के अपने अपने मुद्दे हैं। दूसरा एक और बड़ा अहम मुद्दा है कि किस प्रकार आज के दिन किसान हमारे प्रदेश के इस सरकार से बहुत तंग आ रखे हैं। आप पिछले 5 साल को उठा के देखिए, आपने भी न्यूज़ के अंदर कवर करा होगा, कोई भी ऐसा जिला नहीं है जहाँ के किसान कभी धरने पर ना बैठे हो, या कोई भी ऐसा जिला नहीं है जहाँ पर किसी सरकारी महकमे के कर्मचारी धरने पर बैठे हो। पिछले 5 साल में haryana का रिकॉर्ड रहा है कि हमेशा at any given point of time हमेशा कोई ना कोई ऐसा महकमा ज़रूर होता था या कोई ना कोई ऐसा किसान का संघ ज़रूर होता था जो सीएम हाउस के पास या फिर अपने शहर के अंदर जो अलॉटेड एरिया है धरने का, प्रोटेस्ट का, वहाँ पर बैठे होते थे। हमने निरंतर साथियों का इस चीज़ के अंदर साथ दिया है। तो अगर ये धरने हो रहे हैं तो यानी कहीं ना कहीं एडमिनिस्ट्रेशन की इसके अंदर गलती है।
तो एक बढ़िया एडमिनिस्ट्रेशन ये हमारे लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा रहेगा। कर्मियों की सुरक्षा की बात की जाए, चाहे किसानों के हित की बात की जाए, युवा साथियों के रोजगार की बात की जाए, कॉलेजेस और स्कूल का स्टैंडर्ड बढ़ाने की भी बात अगर की जाए। हालांकि अभी मैं झज्जर जाके आया तो वहाँ पर जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं कई सारे, वो इस समय पर धरने पर, क्योंकि उनका जो कॉलेज है वो कहीं ना कहीं अपने नॉर्म्स पूरे नहीं कर पाए, तो सरकार कहती है कि अभी इस कॉलेज को बंद कर दो। अब जिन स्टूडेंट्स ने MBBS की फीस भी काफ़ी होती है, जो बच्चों ने पढ़ने के लिए किसी ने 30 लाख रुपए फीस दी है, किसी ने 25 दी है, किसी ने 35 लाख रुपए फीस जमा करी है, आज उनको ना तो वो फीस वापस मिल रही, तीसरे साल के कोई चौथे साल के बैच में बैठा है, वो ना कहीं किसी और बैच में जा पा रहे। तो अब इनका भविष्य, सरकार ने एक कदम से ये 250 डॉक्टरों का भविष्य तो खराब कर दिया। अगर इन्हीं को सरकार कहीं किसी और बढ़िया यूनिवर्सिटी के अंदर अगर एडजस्ट करे तो किसमें गलत क्या हो। लेकिन जब एडमिनिस्ट्रेशन ही नहीं है तो फिर वो कैसे कोई इस तरह का कदम उठा पाए।
तो अर्जुन जी, टिकट को यूथ को लेकर क्या क्या
देखिए, अपनी तरफ से मैंने हमेशा कहा है, क्योंकि मैं तो खुद युवा कार्यकर्ता हूँ पार्टी का, तो मैं भी चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा यूथ को मिले, महिलाओं को भी पूरी तरह से मिले। बाकी जो टिकट का बंटवारा है, आप एक चीज़ मान के चलिए, जो भी MLA MP बनता है वो जनता का एक प्रतिद्वंदी होता है, किसी एक उम्र का नहीं होता, किसी एक कास्ट का नहीं होता, किसी एक सेक्स का नहीं होता, उसे सबको रिप्रेजेंट करना है। तो कैंडिडेट जो भी हो वो बेस्ट कैंडिडेट होना चाहिए, जो अपने एरिया के लिए बेस्ट हो, हम ये मानते हैं।
inelo को छोड़ के दूसरी पार्टियों में जाने के लिए तैयार बैठे हैं। आपको क्या लगता है जो मौजूदा दौर में inelo की स्थिति है, क्या वो अपनी लालसा के लिए भाग रहे हैं या कोई राजनीतिक स्वार्थ को देखते हुए वो लोग पार्टी को छोड़ के भाग रहे हैं, चाहे अशोक अरोड़ा जी लगा लो या और भी ऐसे कई टिकटार्थी हैं जो आपकी पार्टी छोड़ने के लिए तैयार बैठे हैं?
मैं आपको एक उदाहरण देता हूं। जब सरकार थी तब चौधरी रणजीत सिंह जी हमारे दादाजी हैं, उन्होंने भी पार्टी छोड़ी थी। जब पिछले 2009 में चुनाव चल रहे थे तो संपत सिंह जी ने भी पार्टी छोड़ी थी। आज अशोक अरोड़ा जी ने भी पार्टी छोड़ी है। आप जरा मेरे को बताओ वो तीनों कहाँ है। एक पार्टी के अंदर रहना, कहते हैं कि जी जब पत्थर जहाँ होता है वहीं पड़ा पड़ा भारी होता रहता है। जो मान सम्मान उनको यहाँ मिला वो कभी दूसरी पार्टी में मिल नहीं सकता, क्योंकि कहीं ना कहीं उनको भी पता है दूसरी पार्टी वालों को कि जिस पोजीशन में ये पार्टी के अंदर थे ये वो पोजीशन वो कभी उनको दे नहीं पाएंगे। पर उसके अलावा अगर कोई जाना चाहता है तो वो उनकी सोच है, वो उनकी विचारधारा है। विचारधारा के प्रति हम किसी को ज़बरदस्ती बिठा नहीं सकते। जिसका मन होगा वो जाएगा, और जिसका मन होगा काम करने का वो यहाँ रहकर इस विचारधारा के साथ मिलकर काम करने का भी काम करेगा। नारे ले ले, लेकिन वो नारे लेने से सच नहीं होता। एक हमारे भाई ने साल पहले सीएम के नारे भी लगाए थे, वो कहाँ गए नारे? तो ये नारे लगाना, ये कहना, ये एक बड़ी डिफरेंट चीज़ है। ये कहीं ना कहीं यूँ सोच रहे हैं कि भी जो मोदी साहब के टाइम में जो लहर आई थी, जो लोकसभा इलेक्शन की जो लहर थी, हम उसको रिपीट करेंगे। लेकिन जो क्रोध उस समय लोग निकाल नहीं पाए, क्योंकि ये तो मेरे को भी अच्छी तरह से पता है कितने निरंतर इनके कैंडिडेट ऐसे थे जिनको लोगों ने गाँव में बढ़ने नहीं दिया। लेकिन उस समय जैसे कि हमने पहले कहा, हमने सारा कुछ पंचायत के ऊपर छोड़ रखा। अब वो उस पंचायत को माने या ना माने वो उनकी मर्जी।
हम उस पंचायत को मानते हैं, प्रदेश के विभिन्न लोग उस पंचायत को मानते हैं, तो किसी के कहने से कि भाई ये पंचायत सही है कि नहीं उससे फर्क नहीं पड़ता। आप मेरे पत्रकार साथी हो, आप सवाल मेरे से पूछ रहे हो, लेकिन अगर मैं ये कह दूं कि आप पत्रकार नहीं हो तो इससे ये बात सच साबित नहीं हो जाती। आप पत्रकार ही हो, आप अपना सवाल करोगे ही करोगे। दलाल जी खाप के रिप्रेजेंटेटिव है, उन्होंने एक सामाजिक तौर पर जो भी फैसले लिए हैं, जो भी कदम उठाए, वो सामाजिक तौर पर है। अब किसी की अगर ये सोच है कि भी वो सामाजिक नहीं है या नहीं है, वो उनकी खुद की पर्सनल सोच है और वो चीज़ ना तो दलाल साहब पर अप्लाई करती ना किसी और खाप के ऊपर अप्लाई करती।
inelo की सूची कब तक?
सूची, ये सवाल जी आपको अभय सिंह जी से पूछना पड़ेगा, चौटाला साहब से पूछना पड़ेगा, ढालिया साहब से पूछना पड़ेगा, क्योंकि हम तो उनमें से हैं जी कि जिनका नाम अनाउंस हो जाए उनके लिए हम काम करने वाले हैं। किस
ये भी सूची में है, ये भी सूची में है।
<laughs> चल के नहीं आया, महापंचायत हमारे पास चल के आई है और हमने पूरी तरह से, जैसे कि आपने पहले भी सुना होगा, अभय सिंह जी ने एक बड़ा खुल करके कह रखा है कि जो भी महापंचायत फैसला लेगी या जो भी फैसला चौधरी अजय सिंह जी खुद अपने मुंह से कहकर उनको कहेंगे उसको मानने के लिए तैयार है, लेकिन वो उनसे आना चाहिए, वो बात उनके मुंह से आनी चाहिए बात।